कि नुट सितने भारतीजनना पार्टी ना बे दिवस आपऊ चो और सिवसे ना ने एकतों आपऊ चो बहुमती पुर्वार करवा आप्या नहीं चैनल पुर्वार्टर शे एंसीपी एनिसाते जोडा शे एंसीपी एले के बादाश सहईब ठाकरे अने शरतपवार ना संबंदो बहुँच सारा रहा चे अमेशा अने अला अमारे त्रीमूर्ती के वाती ती जोर्ज पर्नांडीज बादा सहईब अने अने शो महीना के वरस सुधी राज करशे पन भारतिय जिनता पार्टी ना मोडा उपरा संसन तो तमाच हो चे अने शीन सेना नी कई महत्वा कांक्षा हमादी बाहर आवी होई उन देखाई चे शुबाज जी उससे पहले मैं कुछ और भी बताना चाहा आपकी पर्मिशन से बीजेपी सरकार नहीं बना सकती ऐसा हो नहीं सकता बीजेपी खुद नहीं चाहे तो सरकार ना बने तब ही ऐसा होता है क्योंकि बीजेपी का जो पास रिकॉर्ड 2014 से रहा है जब उनके पास 12 MLA होते हैं तो नागालेंड सिक्म में वो सरकार बना लेते हैं दो MLA होते हैं मि कैसे बनाना है कैसे सीखना है वो बीजेपी से सीखना चाहिए और बनी हुई सरकारों को कैसे हटाना है कंदाटका का हमारे एक्जामपल है वो बीजेपी से सीखना चाहिए बीजेपी सरकार नहीं बना पाए हरी जी मैं और योगेश जी इस सीज में कंफ्यूज है कि बीजेप तीन डिजिट के बाद भी नहीं बना पारी तो क्या कारण है और उसके साथ तीन डिजिट में उसका नमबर है फिर भी वो सरकार नहीं बना पारी उसके उससे पहले तो मतलब 2014 का जो इलेक्शन था उसमें बीजेपी की पहली बार इतनी बड़ी सीटे आई और अभी सेकिंड मतलब उनके खुद के comparison से second largest है तो बीजेपी इसमें दो चीजे हैं या तो बीजेपी की इच्छा शक्ती नहीं है महाराष्टा में सरकार बनाने की उसके कारण यह हो सकते हैं पहला कारण यह हो सकता है कि शिफसेना को जो करना है करने दो या शिफसेना उनका जो जूनियर एल में वो आगे बेसिकली वोटर बैंक तो शिफसेना कहीं था 1990 में अगर बात करें NDA में आने से शिफसेना को नुकसान हुआ था क्योंकि शिफसेना बड़ा एली था महाराष्टा में और अभी उल्टा हो गया और आज वो शिफसेना की बात नहीं सुन रहे तो कहीना के उनक स्टरोक है सरकार ना बनाना जब वो मिजोर्म में एक सीट से सरकार बना सकते हैं तो यहाँ पर 105 होने के बाद भी वो सरकार नहीं बनाने तो कोई ना कोई तो लॉजिक वो यूज करें वो किसी के कल्चर में एड प्रेजेंट नहीं है पर बीजेपी का जो कल्चर है सरकार बनाने का वो किसी के कल्चर में एड प्रेजेट नहीं है उसकी कोई हैसियत नहीं है जहाँ पर संग का मुक्याला है वहाँ केवल 8-10 सीट में से केवल 1 सीट उसको मिलती है क्या बात कर रहे हैं दूसरा उधारी के जो ले आए हैं एंसीपी से या तो कांग्रस से वो तो हार गये सब शिवाजी के वंशत जो की चार महीने पहले एंसीपी में वह संसर बनाए उनके आया है सांदरा से वह हार गया है अरे वीके पादील का फैमिली कभी हार नहीं सकता मैंने मुझे तो अधका लगा क्योंकि वह कभी हार नहीं सकता है अशोग जी व्यंग जो होता है ना उसको व्यंग की तरह देखते हैं और व्यंग आप से अच्छा कोई करता नहीं है आपके विश्वास की दात दे रहा हूं विश्वास के साथ उसको व्यंग बोलते हैं और व्यंग मैं दात दीजिए आपको अच्छी वादे लेका हूं अनि एका एक शीव से नाए भाजब साथे चेड़ो फाड़ो पोता नी जीद पकड़ी राखी छे तो आप पकड़ी राखवा पाच अनू कारण शू दुकरण के जेरी ते हरी भाई ये करिऊ के गम्मे तेरे शीव से ना कॉंप्रोबाइज करी लई शे के मती पड़ आवक्ति शीव से नाए कॉंप्रोबाइज ना थी करिऊ एनू एक करन तमने यू लागे चे के शरत पवार्पनी पार्टी नी एक साइलेंस नी एक हिंट अपने माले लिए ती के कोई नी ही आवे तो हमें तमारी साथे चीए सुभाश्वी पहली वात तो है क्या 50-50 नी वात मात्र गुद्धव जी अने अमित्षा वच्चे थे चे तो अमित्षा अटला बादा साइलेंस केम छे अने ए 50-50 नी वात था हती के ना था हती शीव सेना जोर शोर थी रोज कहा करे चे बाजब तरब थी कोई केतू नथी अमित्षा तो बोलता नथी फड़न्वी सेम कहूं के भी मैं अमित्षा ने फोन करी ने पूछिव तो एमने कि दू आभी कोई वात थे निदे आ एक रहस्या चे साचूशू खोटूशू पोलिटिक्स मा शोधू वो मुश्केल होई चे पड़ हमना तमे वात करी मिजो रा तो नो दफन आ महाराष्ट्र नो कल्चर पोलिटिकल कल्चर रहे उचे अवे आजने तारिक मा जे आ त्राण पार्टियों भेगा थे ने सरकार बनावे उचे ए लोकों ना जे मुख्य सुत्र चे आचे कॉंग्रेस हैं के चे वी डोंट उन्ट प्रेशिड़ रूल एन्सी शरत पावारे बेज आनी पेलाना इलेक्शन वखते फड़न वीस ने अमें बार्थी टेको आपीशों एमकरी ने शिवसेना ने नबावी हती अने शिवसेना नमती गई हती आ वखते शरत पावार का एक जुदो रोल रमी रहा से कदाच एनू करण इडी होई शके जे होई एटले एमनी पासे अने आमानी कोईपन पाड़ी ने विचार धारा के एमना पोता ना कोई सिद्धान तो एव तो करशू छे नी सिद्धान ते कचे अमारे सत्ता मिल वीज बीजेपी आवखते गमेते कारण सर निश्फड गई चे या तो कोई एवी आनी रण नहीती पण हवे लोको एक वाद समत्त्या था चेक मोधी सेंटर मां जोए चामारे पर राज्यों मां नहीं राज्यों ना छिला बेजे रिजल्ट आविया अपने महरास्ट्रा ने हरियानानी बाद करिये बने जग्याए लोको एवीर जातना ओट आपया के अमारे भाजपनी सरका अध्यार ना थी जोए ती अथ्वा तो भाजप माटी अमने अवे प्रेम ना थी अमने मोधी माटे नो प्रेम छे अजो काले इलेक्षन थाए तो कजा जोड़ी वे चाले लोक सभा पुर्दू राज्य सभानू मने लगे ज़दा ज़दा राज्यों मां पन जो तो आप परिष्थिती आवी ने उभीरे जे महराष्ट्रमाने हरिया नामा थी हरिया नामा तो गमे तैम करीने के बाद चोड़ करी शक्या अहिया थावा माटे ना बदा प्रेत नो कर्या जशे बले बाद बाहर न थी आवी आने भाजप बोलकू न थी शिव सेना बोलकी अवे शरद पवार एक किंग मेकर बनी रहा चे आप एंसीपी ना प्रतिनी दी चो गुजरात खाते तो लागे चे के शिव सेना साथे एंसीपी बैसीजर शे अने कॉंग्रेस बारती टेको आप शे आउ कहीं कड़ मतल चाली रही चे मारी पार्टी ना उपर बंबेवात न अने जी इलेक्शन ना थावा जोगी है कॉंग्रेस एंसीपी ने सेव सेना ने मडी ने सरकार बना भी जोगी है आउ मारों पोता नो एक राय चे आने मस्वर हो चे मारी सोचे भी चे के पब्लिक नी उपर आटली महेंगवारी मा वीजो इलेक्शन नो खर्चो ना ना नाक आउती काल सुधी मा तमारी सरकार रचाई जो शे अत्या सुधी सिव सेना भाजपनी यूती सिव सेना तरपती तोड़वा मा आवी न थी ने लगातार अमित भाई सा जोडे जे उद्धव ठाकरे ने जी वात था यती 50-50 नी एना उपर लगातार सिव सेना एमने कहती आई छे के आपने बन्नेने माराष्ट नी जनता है जे मैंडेड आपियो छे एनो पालन करो न गटबंदन धरम नो पन पालन करो पान अत्यार सुधी चानक के कहवाता अमित भाई साय जारे उद्धव जी जोडे वात चित करी ने अत्यारे माराष्ट ना लोको पर छोड़ी दि एमनी वात मानता न थी एकले एमने आखो मुद्धो माराष्ट ना लोको पर छोड़ी दिदूना माराष्ट ना सीम अता है फड़वनिस जी एमने जे के सतत पांच वरस मारेज मुख्य मंत्री बनवो छे एमनी जिदना लीधे माराष्ट नी जनताने अब भोगवानों वा पारो आविर्यों छे के एमने यूती ने साथे मली ने मेंडेड आप्यों हतो पन ए मेंडेड मा जे गडबंदन धरम निभावा मांगता न थी अने शीव से ना कीदू हतो के जो तमें मोटा पक्स तरीके छो तो तमें सरकार बनाओ अमें तमारू स्वागत करी सू राज्य पालना बोलावया पची तरण दिवसनों एमने समयाप्यों भे दिवसनों पान आजे एमने एमनी जे मिटिंग हती एमा पची नकी करियों के अमें सरकार बनावी सक्ता न थी अमें सक्षम न थी एटले हवे राज्य पाले सीव सेना ने आमंत्रन आप्यों छे 24 कल्लाक नों समयाप्यों छे माराष्ट ना हितनी अंदर ने फरीती इलेक्षन ना थाए ने जारे बद्दा कई रहा छे जारे भारती जनता पार्टी तरफ ती अमारी गडबंदान ना एंडी ये तरफ ती जे प्रधान मंत्री छे एपन पवार जी नी आटली प्रसंसा करे छे एमने प ये दबावनी नी थी चे मारा विसलेसक मित्रों जे बद्धा राज्यों ना का नाम निधा त्या जी अमनी दबावनी इस्तिती चे ने खरित परोक्नी ये वाद से आवक motty चाली न थी के एम के ये वच्चे तो बद्दा हैं ना जे मुंटेगर ने केम जे जे एमना MLNM बोटा नेताओ छे के सिव सेना ना 25 अमारी पासे छे NCP ना में तोड़ी लेशू, कॉंग्रेस ना आमारी संपर्क में छे एक कोई पाण MLNM जे जे चाला की छे जे एमनी जे रीत भाद छे के सरकारों बनावा माटे तोरो ने करो पाण अत्यारे सिव सेना जे गड़बन धरम निवाबा माटे सता तेमना पर प्रेसर करते हती के यमके तमें जे जया पनऊ जारे तमें मायवती जी निसाते हैं आमने दोकवा अपियो, यंने तमें PCM बनावा माटे करी सको ये तमे जे देशनो गद्दार को चो, जे ने पाकिस्तानी को चो, ये तमे Lebuga मुख्टी ने जाएस सरकार माँ मुख्य मंत्री बनाई सको, तो तमने नाना भाईती मोटा भाई बनावा माते, अने तमने गुजरातनी अंदर जारे मुख्य मंत्री पत्ती फैकी देवा माँ ना था त्यारे सपोर्ट करीने पाण मुख्य मंत्री चालू राक्यू ने आजे तमें हिंदुत्वे ना चेहरा तरीके देशना वड़ा प्रधान चो एवी जे तमने साथे नाना भाई ती मोटा भाई बनाया एमने तमें जमारा वादा करेला तमें फरी जाओ तमें सामय अर्वाई तमने शू लागे चेहरे नीपासे बहुत्व ट्रंप कार्ड छे एचे नीतिन गड़करी नीतिन गड़करी आखी वात मा साइलेंट छे करनके देवेंदर फड़न विज्चे चूटनी वक्ते पोतानों मत्तरक बरवा गया त्यारे नीतिन गड़करी ने साथे लहीने गया था अने तेम छता नीतिन गड़करी साइलेंट छे एमने पोताना कोई दाव आघाबते खेला नथी maggot पड्या शू लागे चेकर नीतिन गड़करी आख लोगता साइलेंट लगत लूए नितिन गड़करी पोते जन मुक्ष्मंत्री पद्ना उमेद्वार नह संगना बहुज निस्थावंत कार्य करता छे तम ने कहूं एडलाज मांटे नरेंद्र मोदी ये पोतानी महराष्टनी जायर सभा मां देवेंद्र फड़न भी से सारू काम करें उजे अने बावी मुख्यमंत्री ये जर्शी ये जायरत अगाउधी करी चुके ला अने देवेंद्र फड़न भी से इटली हवा बराई गयती के ये चुंटनी पहला चुंटनी पहला सभावनी अंदर जेम आपने चने यहां पने एक उत्तर गुजरात ना एक नेता चने पोताने मुख्यमंत्री पतना उमेद्वार जायर करया करता ताने आरी गया ए रिते चने देवेंद्र फड़न विस्ट लगे पांच वरस सुधी हूं एमके मुख्यमंत्री रेवा नोचु एवी जायरा तो करता ता इटले आमा बे बाबत छे तमें को छो एम नितिन गड़करी एम नो बंबावालो छे बारतिये जनता पार्टी नो नितिन गड़करी एटले बैर पर नितिन ने जहे जे रिते आइसोलेट करवानी कोशिश थे नितिन ने जहे एना पोता ना कातानी बाबद महुतो मैंने महारास्त्र ना मंत्री तरीके बन जोया चे एटले एप खते पने परफोर्मर अनि मात्रवातों ओची करें चे कामवदारे करें चे योगिन शुको छो ने मारे अशोग वहीं एक सवाल पूछो तो जी के तमें आकली बदी चिंता करो चो काले साड़ा साथ वागया सुधी मां तमारा संजय राउत है तो कवितु के अमारी पास एक्षो पंच सब्सक्राइब करें तो एक चीज तो पूरे इंसिडेंट से क्लियर होती है कि महा यूती जो थी एक महा जूट था महा जूटी थी क्योंकि 50-50 का जो फॉर्मूला था वो अगर आपके दो लोगों के बीच में हुआ है अमिच शाह और उदर्व ठाकरे के बीच में उन दोन मैं लिया है सिरुसेना बोल रही है कि मान लिया है तो वह बोल रही है! और नहीं माना तो आप नहीं ऊपर नीट énorme बाजियर वही है। इससे कही ना कही जो महारास्टर की लोगों से जूट बोला है वो बहुत बड़ा सवाल है देखिए कॉंग्रेस पे हम बोल नहीं सकते कि कॉंग्रेस चौथे नंबर पे और जो बीजेपी ने या एडी का त्रिशोल का हम यूज़ करते हैं एडी का सीबी आई का हम यूज़ क करते हैं तो उसके चक्कर में जो एंसीपी को फाइदा हुआ है शारत पावार जी को डायरेक्ट जो फाइदा मिला है उसमें कहीना कि देखिए जो गेम देखिए सबसे जादा बोलने वाला शिवसेना है बाकी एंसीपी मज़े कर रहा है कॉंग्रेस को पता है कि हमारी पूरी चीज में इसमें बेनेफिश्री कौन है बेनेफिश्री जो है वो है third party नसीपी नसीपी को direct बेनेफिश्री जो king making का रोल होगा जो joint politics का रोल होगा और साथ में ये जो चीज है बीजेपी का जो slip out है इतनी बढ़िया opportunity आपका एक भाई है जिसके साथ आपकोसे बात क करने थी और एक बार सरकार दे भी देते हैं ऐसा नहीं है बीजेपी सरकार नहीं देती है आप जेडियू के साथ सरकार बना लेते हो बिहार में कॉंग्रेस को हटा के महभूबा के साथ सरकार बना लेते हो एक सीट आती है तो आप सरकार बना ले तो आपको सरकार बनाना आता ह आप चाहते हो तो बना सकते हो और ये आपका वो NDA formation में सबसे बड़ा योगदान अगर किसी पार्टी का है तो शिफ सेना का है और शिफ सेना को आप सबसे पीछे कर रहे हो इससे क्या होगा इससे डाइरेक्ट फाइदा बीजेपी को नहीं होगा अहोद्या की वर्डिक्ट के बाद भी डाइरेक्ट फाइदा बीजेपी को नहीं होगा डाइरेक्ट फाइदा इसमें अगर री-Election भी होता है तो शिफ सेना को होता है क्योंकि शिवसेना का vote bank जो है हिंदुत्व का vote bank जो है वो fix था शिवसेना ने compromise किया BJP के लिए क्योंकि उनका center में अच्छा है और 2014 से उनकी wave अच्छी है उन्होंने compromise किया पर उससे पहले ज़्यादा सीटों पे लड़ा करता था शिवसेना कम सीटे आती थी BJP की तो शिवसेना वापिस से वो ही अपने आकरमक style पे वापिस आएगा और ज़्यादा सीटों पे लड़ेगा अब तो यह जो relation है यह खतम हो चुका है और अगर सरकार बनती भी है अब तो बनने के chance नहीं कल तक था अगर सरकार BJP शिवसेना की बनती भी है जो इतने दिनों से पंदरा दिनों से जो इनके बीच का जो मैल है बाहर आ रहा है एक दुसरे को गाली गलोज कर रहे हैं तो वो सरकार वैसे ही नहीं चला सकते जब मैं और हरी भाई एक दुसरे को पसंद ही नहीं करते एक compromising position पे कि ये ढ़ाई साल चला ले ढ़ाई साल मैं चला लू हम लोग ए compromising position पे आते तो हमारे मन तो नहीं मैच करते दिल मैच नहीं करते तो सरकार तो वैसी मैच नहीं करेगी तो अब golden opportunity national scenario के लिए बनती है NCP के लिए जिसकी state leadership अगर शिफसेना सही तरीके से एक एक चीज को handle कर ले और सबसे बड़ा जो competition है वो BJP से और अपने खुद के MLA से कि इन तीनों पार्टियों को अपने MLA को बचा के रखना है और एक साथ चलना है जो बहुत मुश्किल काम है अगर कर लेती है तो master stocker दो जार उनिस का अपनी चर्चानों दोर चालू राकिये चे ने अईया लईये चे एक नानकडों विराम इंडो यूएस सीड्स नी लेबोरेटरी मा अत्याधुनिक वैगनान एक पद्धिती द्वारा थाए चे research औने टेस्टिंग इंडो यूएस ना संश्धित 0,2 अनो इंडो यूएस 999 अने इंडो यूएस रविडार इंडो यूएस ना नवा संश्धित बियार अनो जे आपे उचा समयमा वधुपार इंडो यूएस सीड्स जादि उच्चो जाथे ओहार, लिजद पापड हो हर बार कर्रम, कर्रम, कर्रम मज़ेदार लिजदार, चाथ़ लेजद तार्म, सास्वाद में लिजद लिजद पापड खादी और ग्राम coating कमिशन द्वारा मानले श्री महला कृन योगिजद पापड गुजराद समाचार एक गौरव अन्ती परंपरा तेरी फू-फू बाते रख तेरे पास ये मेरा चीज है धराने धारन करनार वासू अने धर्ती माथी धान पैदा करनार वसुंधरा बीज श्रेष्ट गुणवत्ता सभर बीजना जनक चे वसुंधरा सीड्स वधारे सारूत पादन मिलवा माटे अचूक वावो रिसर्च जीरू बीज वसुंधरा चार अने वसुंधरा बोस रिसर्च राइडो बीज शिवा वसुंधरा रिसर्च धाना बीज वसुन्धरा 251 रिसर्च घाउं बीज वसुन्धरा 51 वसुन्धरा बीजवावो अने सम्रुधी लावो Headlines presented by पतंजली दंद कांती करुणों देश्वास्तियों का भरोसिमन हर्बल टूथपेस्ट सरकार रच्वानों करें इनकार तो राजपाले शीव सेना ने आप यू सरकार रच्वा माटे आमन्तरण NCP शीव सेना ने टेको आपे तेवी शक्यता हो NCP नू निवेदन भाज़ा पज़ पासे नू जुडान शीव सेना तो सरकार मापी शुचाथ NCP अजित डोबाल साथे वीवित कोमना दर्मंगुरू नी बैड़क देशमा शांती औने बाई चारो जाड़ वी राखवा कराई चर्चा तेशमा शांती डोड़वा पाकिस्तानी आतन की संगडन जैसे मौमध नू कावत्रू औने गुप्तचर एजन्सियों ने आपी मोटा हुमलानी चेतावनी बुलबुल चक्रबाद ती पशिम मंगाडना मान नुक्षान छलोकोना मौत अने पौणा त्रण लाख लोको प्रभावीत अने एक सड़ोई बारे वर्थ साग तो आ तरफ नाकपुर टी ट्वैंटी जंग मां भारते बांगला देश आपे अक सब पंचोते रननों टार्गेट अने लोकेश राहूल अने श्रेयस नी आईया नी 50 पिप्पी सत्ताना समी करण मां फरी एक वर आपनों स्वागत करिए जने हमाई चर्चा त्याँ आवी ने अटकी हती के भारतिये जंता पार्टी बाहर थी शिव सेना ने टेको आपे के कैम आ कोई शक्यता हो आपड़े विचारी शक्ये के कैम करण के एक तरफ NCP बेजी तरफ कॉंग्रेस और ये जोडानी यूती ने बदले जो फरी एक वार भारतिये जंता पार्टी आदी शामा वीचारे के शिव सेना ने बहर रही ने टेको आपे अने सोई सोटका सरकार मात्र शिव सेना चलावे तमें शुमल आगे छे हरी भाई आब आब बते पार्टी जंता पार्टी डिफेक्το रूल करे बड़े पर अनुपालन करूपर हरी वहीं जो एक सवाल एच है कि जो एंसीपी शीव सहना ने टेको आपे तो एंसीपी ना बैत्रा नईवान नेता हो छे जिमना पकादों मां खुपहला छे अने भारतिये जंता पार्टी ने त्रीशुल चलावानी आदत छे तमें त्रीशुल नी बाबत समझी शको छो के कह कई पार्टियों द्वारा एंसीपी ने हैरान करी शेक है माखाद करी ने प्रफुल पठे लने अजित पवार बनने नी बातमा कदाच बारतिये जंता पार्टी बविश्यमा एमना पगमा ए बेडी लावी दे तो सुबस वैं आमा एऊ थायुचे के जेम के आवकत तोता न कामे लगाडी ने डी ने कामे लगाडी ने आजे बदा खेल कर्वानू बदे चालू करी ऊचे 20 में को ऑनोल ट्रेंद शेरंद अंधर ने अन्षर् arguably आ। मध्यप्रदेश नी अंदर पंद जे रिते चैने कमलाच चे, तो कमलाच साथे नूं कॉंग्रेस ना नेताओ साथे नूं एमनू जोडाण, भारतिये जनता पार्टी तुटीन जाय, ए पंद भारतिये जनता पार्टी ये साच अपड़ा अपने बदा के चैने का आप बदा शिद्धान तो नती ने आमने सक्ता जोई ये चे तो भारतिय जन्ता पारटी ने शुझे तुदू गई वक मैं कहुँ के अगाउ चेने जन्संग वाला चेने शरत पवार नी मिनिस्ट्री मा जोडाया ज़ता जारे शरत पवारे वसंदा जा पाटील नी पीठ मा खंजर भां कोशिश कर से तो उपर थी महाराश्टर बढ़के बढ़के ये वो मने तो लागे जी जी अब मने स्वी आपनो शुम अच्छा बाबते देखिए सबसे पहले तो गवर्नर को भी महा अगाडी को बुलाना चाहिए था एंसीपी और कॉंग्रेस को उनकी 54 और 44 सीटे 44 सीट थ और चोटाला ने क्या किया ये उ pastors लेक्षन से पहले लगा तर बीजेपी को गाली दी, बीजेपी के कारेशाएण रेनी को गाली दी हर्याना में में हर्याना नमबर बन बेरोजगार बताया गया उर था भी उसके बाद विदिन 24 हour वो जाके डेप्टि C.M. आसे ब आर बन सीटे भी नहीं हो रही कॉंग्रेस की 31 सीटे हैं दस मिला के तो भी आप मेजॉरिटी नहीं बना पर है आई एलडी का एक ले लो तो भी नहीं तो क्या है इसका मतलब वहां पर सक्ता की राज़ी नहीं थी अलग तरीकी की लड़ाई थी वहां पर महाराष्टर में क्योंकि ऐस इसलिए शिवसेना अटक गई और अब जो शिवसेना अटकी है अब शिवसेना के पास एक गोल्डन ऑपर्चुनिटी है अपनी जो वोट बैंक है उसको एकटा करने का क्योंकि आने वाले समय में शिवसेना को भी अपना अगर वोट बैंक बढ़ाना है तो 2019 उनके लिए इ जरोत नहीं, NFC के साथ क्या वो situation में हाथ मिलाते हैं क्योंकि NFC के शरण पवार हो हुआ जो हैं वो खुद Congress को समाल लेंगे और इसके बाद जो देश का future है वो NCP के थूरू शरण पवार के थूरू decide होगा कि जो alliances होंगे oppositional alliances जो होंगे क्योंकि महाराष्ट्रा एक example state हो जाएगा कि जो सबसे बड़ा गटबंदन था NDA का BJP के बाद अगर वो BJP शिवसेना के साथ ऐसा कर सकती है तो किसी के साथ भी ऐसा कर सकती है जो इनकी सबसे पुरानी पार्टी है उसके साथ वो ऐसा कर सकती है तो वो किसी के साथ भी ऐसा कर तो सब लोग डर जाएंगे सब लोग समझ जाएंगे और election जो आने वाले समय में होंगे जनता समझ दाएगी कि अब जो वादे होंगे उन पे मत चलो आप candidate को देखो आप देखो कि आपकी सरकार के जो लोग है वो सत्ता के पीछे हैं कुर्सी के पीछे के या मुद्दो के पीछे है आज आप 15-20 दिन में देखो किसी ने किसानों के महाराष्टरी में बात नहीं की किसी ने कोई बात नहीं की कि बात क्या है कि कुर्सी हमको चाहिए धाइडे साल की नहीं तो हम लोग खेल बंद कर रहें जी यहां पर मैं आपको कोड़ा डिक करूंगा इमरी काल से पिछली डिबेट में भी आपने जो कहा था उद्दव ठाकरे वाज विद फार्मर्स वह वह गया था दूसरी जोड़े साथ जना नो टेको हतो और भारतिय जनता परटी पोटेंटली मां अन्दर ती विरोत है कंब के बलतकारी छे फंसे नहीं पर थे पंजाब रोत उपर थें पंजाबियो ना बिरोत उपर थें अन्ने अल्जाब ऑगता जंग नो प्रचारक जे मनोरलाल खटर चे ये पंजाबी चे ये पांच वरस उदी राज करे चे पण ये माहोल जे हतो ये मोधी नो जे अको एरा तो अने जे एनू आखा देश मा जे चालियू एने कारणे कोई एमनी पार्टी मा पण विरोध न करी शक्यों एडले मनोरलाल जने पांच वरस पूरा थे पण ये मने जने विरोध पक्ष नतिज जोए तो एटला माटे जने चोटालानी साथे सैटिंग करियू है अने येना फादर ने जने जेल माती चोड़ावे अने येना दादा आजो जेल मात चे जी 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 योगेश भाई तमने शू लागे चे आज एक गठबंदन उभू थशे एनसीपी अने शीव सेनानू केटलू लाबू चाली शकेव लागेश आ गठबंदन एमने किदू ये प्रमण एक्सो पंचोतेर सीटों चेले सारू एव चालू जोए पन कोई नी विचारदारा एक सर्थी नति तमे एनसीपीनू गोत दाड़ी माहर मानस छे ए दारेतों पांचे पांच वर्ष शीव सेनाने पूरा करावड़ाव शे वाचाची अपनी पर शीव सेना पोते एक वर्ष मां जशे एम मानवा माहरी छे जैने एकड़ वर्ष मर्ष माने के लिए बहुत बीजेपी को दूसरी सरकार तोड़ने के लिए कोई ज्यादा मेहनत नहीं करने को दस पंदरा कोई तोड़ने कदाच अपने बाकी सब्सक्राइब तो राष्ट्रपती शासन आवे उसमें डारी वीजेपी शो महिना सुधी राष्ट्रपती शासन चाले दर्मियान मा आब दा जो अंदर अंदर के फरी बात चोड़ करें अने कई बेगा थे इने गवर्नाने केक भी अमारी पास से बहुत मती छे तो और तो कई बिजू शक्य बने विदान सब्सक्राइब तो राष्ट्रपती शासन चाले दर्मियान मा आब दू करी शकाए पर महरे जब मुद्दों कहवों चे कि आब बद्दी पार्टियो बद्दा जे बात करी लोक्षाही नी अमारो भारत देश महान अमारी संत्कुरुती महान एमने आ जनादेश नी जे मशकरी करी छे हरियानामा महराष्ट्रमा ए खरेकर माप करी शकाए उन थी कोई पर राच्किय पक्ष होई गमेडला मोट्या नेता होई पवार होई के पर अत्यारे जे लोक्षाही नी आजे वस्त्राहरण थाई रहे हुचे ए अमारा जेवा सेनियर लोक्षाही ने बहुत दूख थाई चे के आनामाट या लोक्षाही ना गारागावाना आपने तो जहीने प्रेशिडेंट ट्रम्प नो हाथूंचो करी ने दोड़ता था त तो मने रागे जे आमाना एकपड राज के पक्षने सलाम करवा लायक नथी भारतिये जनता पाटी आटली बदी मोटी होई एने बदी बदी बहुत सिद्धियों मेरी वद्धों खरू पा हरियाना माने महाराष्ट्र मात त्यारे शू कर्यू हरी बएज एम किदू एम पर का ना बनती होई तो राष्ट्रपती सासन लाओ री इलेक्षन करो पर लोकों ना जना देशनों आरी ते अवस्त्राहरन ना करो एवी मारी आप पांचे पांचे पांटियों मात इने लागनी छे निकोलसी तमने सूलागे जा गट बंदन केटलू लामबू चालशे मानो के आउती काले NCP यहने शिव सेणा ने सरकार रचाए तो शिव सेणा केटलू आपी शक्षे NCP ने से चैना अगर एनसे भीज़ात गढदन करती हो तो दो-чार दिन पहले पावार साहब ने एक प्रेस कांच की थी उसमें बोला था कि से चैना हमारी सर्तों पे आगर काम करती है तो हम उनके साथ जाएंगे तो वो शर्तों पे अगर पूरा काम करती है तो पूरे 5 साल चलेगी सरकार और कॉंग्रेस ने पहले से ही बोल दिया है शर्ते क्या आपकी शर्ते तो मुझे पता ही नहीं पर साहिब शरत पहली एचे तमवे तमारो हिंदूतों नो मुद्दो छोड़ी दो एचे पर प्रवक्ताय आज़े सफटर रिते की दो कि तमें एंडिय मां थी निकली जाओ सेंटर मां जे तमारो मिनिस्टर से एच चूटा थी जाओ विजेपी थी चूटा पड़ो गठू अंदर मां थी निकली जाओ आब बहाद दो छोड़ी दो काले भगवान राम ना जनाम इस्थान ना बद्धी पक्छोए कॉंग्रेस होए के एंचीपियो बद्धा स्वागत करियो चे के भगवान राम लाला नो तो यां बहु मंदीर बने बद्धानी अंदर राम चे बद्धा हिंदू चे यह वी वाद करवानों कोई मतलब नहीं पर चुटगर साहिब बाजपना पुरुव अवतारे मुस्लिम लिग साते सरकारों बनागे चलाए लिजें और आपने रिखा आप जगनेगी पाते हैं आपको यांद हो कॉंग्रेस इंदों काल में एक दूसरे के गोत्टन में चले गए दे थे पस सरकार बनाई गोंत तक चले गयाने नहीं पड़ शरत पवार ना जे रीते शिव सेहना साथे ना पूर्व संबंदों Bryan पुर्व संबंदों चैनि ए परिवार साथे ना चियूजे आंतरिक संबंदों चैनि ए संबंदों प्रजाना ही तुमा पन थोड़ा समय माटे पन सरकार रचा शे अने जो शरत पवार धार शे तो आज सरकार पांचे-पांच वर्ष पूरा करे भी पूरी शक्यता हो आपने जोई राया ची जी योगेश्वाइट उन जरा हडवी रिते बात करवा मांगेश्व के शिवसेनानों एक महा मंत्रों चे सीयम हमारो पेला निल कपूर ना पिक्टो नी जे एक दावड़े अमनी सीयम बनावी दो पच्छी बदू वाकिक गोठ होई जेश्वाइट शिवसेनाम अद्धा सीयम रहेला चे वो ने थी चैनली लगते लिए तो घट बंदन धर्म नाभ्यावानी उछ ने ऊस बास भाई छे मनी वात ने विचारी रिया चे तो जा युति चैत्यार सुधी युती टूती नथी बंजो मानी लई वो था है तो सारी वाट चे कि शिर से ना खेम के भड़वज निस्टी सटेक पारती जंता पार्टी एमा थी बहार निकली गई चे मानिलो सुभाज भाई जे कही रिया चे सारू चे यूती ना टूटे ने शीव सेना नो सीम बनाई ने भारती टेको आपे ने जो 171 वात हती तो बनने मलाई ने 161 थाये चे तमने खबर चे के 5-5 अपक सेमा जोडाई गय चे एटले 10 गणों तो 171 थाये चे जी अधाय तो सारी वात है तमने शू लागे जे मानों के शीव सेना ने एंसीपी नी सरकार रचाई तो एंसीपी माधी मुख्य मुख्य मंत्री तरी तरी बादे कौने बैसाडवानी शक्केता आओ लागे शे ने अमने नेता तरीके जे अधित्य सीएम्बने एवा पन पोस्टर हो चालया पन पछी चने उध्धवनी वातावी उध्धवने बाइपास सर्जरी करी चे पन उध्धव चने ए थाये तो सर्वस्रीकृत बनी शक्के बिजा कोई एमना जे सिनियर लीडर हो चे एने कोई वादो ना होए कारां के बा अधित्यार पने उध्धव जे केशे एज थर्शे हैं वह परामानिक पढ़े मानुच जी मनस्री आपकी क्या राय है देखिए यह सरकार चलाना इसका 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 औब्जेक्टिव सिंबल एक ही रहेगा कि हमको बीजेपी को नहीं लाना इसलिए हमको सरकार चलाना है तो हमको यह समझना पड़ेगा शिप सेना को एंसेपी को और कॉंग्रेस को कि अपने एमेले को समाल के रखना बाकी सब तो ठीजर ठीक है एक साथ आप आगे हो फैवी कॉल का जोड है बीजेपी है और अब अपने एमेले को समाल लिया तो आप 5 साल चला सकते हैं असानी से नहीं करना टकाना हो जाए छे महीने तक तो वो चला लेंगे जाए चला लेंगे मैं तो इसलिए कहता हूं ना कि एक छे महीने या तो एक साल जा देशाल जाजा जा शुबाश जी उसके बाद रिजॉर्ट में जाने का मौका नहीं मिलेगा आपने बार विश्वास मत बना लिया उसके बाद आ फिर बार बार आप रिजॉर्ट में नहीं जा सकते हैं। संजे राहुत नी बात करूँ जी अने संजे चेने शरत पवार नी साते नू एनू ट्यूनिंग चे एज सतत मड़ता रहा चे शरत पवार छुपाई ने मड़या न थी। इटले मने लागे जे भारतिये जनता पार्टी ने पन खबर चे कि आ लोकों नू जोडान थाई रह संजे निरूपम नू स्टेटमेंट के जुदू जाविया चे अने महाराष्ट मां एक कॉंग्रेस ना जानीता नेता चे अने एमने करू के जो शीव सेनर साथे कॉंग्रेस बढ़शी तो आत्मा हत्या हर चे संजे निरूपम ने अत्यारे त्या कई घणवा मां आऊ तो नतीने अमनों जे पहला का दातों जीरो थाई गई जी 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 अत्यारे बहुत महत्वनों मुद्धो ए आवी ने उबहु रहे हो छे क्या भाजब तरजोडनी नीती नथीव आपरी रही आहिया आगर अने सब्सक्राइब कोशिश की हुई नहीं तो आज नहीं बोलती है पर कोशिश उनकी फेल हुई और यह सही में उनके लिए तमाचा है इसलिए बीजेबी चुप है सुभाज भी भारतिया जनता पार्टी नी आएक विशेश आवड़त चे जेम धोड़ी नी एक आवड़त चे के गमे तेवा बोलने पॉने सिक्षर मारी शक्यम भाजब नी आवड़त चे के क्या थी ने क्या थी संब्यों तोड़ी लावा पुण आव अखते आ एनी कोई रन दी लागे चे बाकी तोड़ी नया शके एक शक्यम न थी अने कोईरे समाथी किटला लों के अमने ओफर थी ती चालिस के आसपास तोड़ने मुश्किल है चालिस के आसपास तोड़वा जाए तो भारतिये जनता पार्टी जाहर थाई जाया अने इनू महुच खराब देखा है अने महाराष्ट्रमा जे महाराष्ट्र मराथी लॉबी नू जे ट्रम्प कार्ट चाली रहूँचे ने ए दिस्ट्रप थाई जाए भी पूरी शक्यता हो देखा है चालीस के बहुत मुश्किल होती है अने पिजू तमने कव महाराष्ट्र नू कल्चर तमें कई ने हूँ तमने तमारी ये कॉमेंट ने हूँ बहुच एप्रीशेट करू जो महाराष्ट्र के उचे महाराष्ट्र क पुस्तक ना लोकार पन माटे पन आवे अने बदाने भेटे पन करा जी चर्चा पन करे पोताना विचारो पन मुखे आ महाराष्ट्र नी परंपरा चे वह गणी वकते आपड़ा मंचू पर थी में कई तुमें के फड़नवीस एवो मुख्य मंत्री जे बारतिये जंता पा इशद मां एक सब्या अपक्ष एक सब्याने सवाल करे तो बहुच गरी मां पूर्ण रिते ये तिया जवाब आपे हूँ तो फड़नवीस नो फेंचू पर एले कहुचू के आ गरी मां ये महाराष्ट्र नो कल्चर छे आपने तिया एक कल्चर न थी गुजरात मां इबात सची जे इशद मांनो के आज जोडान चालीओ तो आगामी समयमा जे स्थानीक चुटनीओं माहराष्ट मां आवी रही छे एना उपर शू असर पड़ शे बारतिये जंता पार्टी काया प्रकार्नी भूमी का मां आवी जे शे लेखिए बारतिये जंता पार्टी का लिए एक setback होगा महाराष्टा छूटना छूट चूट चुका है उनसे और जो बाकी जो मुंसपल elections आएंगे उसमें भारतिय जनता पार्टी को चोट पहुंचेगी शिवसेना NCP Congress की बढ़त होगी क्योंकि भारतिय जनता पार्टी का जो swinging vote गया था भारतिय जनता पार्टी क वो रुकेगा और वो रोका भी किसने उनके ही खुद की अलाइने तो ये भारतिय जनता पार्टी को खुद भी समझना पड़ेगा ये क्या हो गया और ये जो है इसका effect से महाराष्टा तक नहीं है ये इसका effect पूरे आने वाले हर election में रहेगा और अब जो जनता voter है वो आता और बीजेपी ने अपने ही भाई के साथ ऐसा किया है तो बीजेपी किसी के साथ भी ऐसा कर सकती है तो ये जनता का conclusion आने वाले election में आएगा और एक बात उसमें एड कर लू आप तमने नवाई लक्षे के भारतिय जनता पार्टी ए सिवसेना नी सामे पोता ना बढ़ बिल्कुल बिल्कुल इसमें आप हर्याना की भी देखेंगे ना जो वो मैंडेट था पॉपुलर मैंडेट था मोदी वेव जो थी वो इसी कारण हर्याना और महाराष्ट्रा पिछले बार 2014 में वो वेव में जीत गए और अब की बार क्या था मंदी का था आप इससे पहले उनुचे 370 भी अटा था आप एलेक्षण की रैलियों में देख लीजिए कहींपे भी स्तानी अमुद्वो की बात नहीं कीगी कहींपे भी बिरोजगारी की बात नहीं क्रेडिबल फेस नहीं था महाराष्ट्रा में या फिर आप हर्याना की बात करो इसलिए वहाँ पर वोट नहीं गया अगर क्रेडिबल ओपोजिशन फेस इन जोनों जगा कहीना की मिल जाता तो कहीना की सरकार बीजेपी से हटके ओपोजिशन के पास चले जाती जी योगेश में आपनी वाद सची चेश ज़े मुख्य मुद्धाव ता ए उस्थानीक मुद्धाव एने तो कोई टच कर्यानानी, 300 सित्तेर वाली वाद इन वद है करवानी हे ती, पाकिस्तान साथे मुद है करवानू तू, अमारी अहिना चीफ मिनेस्टर रेसुक करवानू चे, किसा अंने नुख्चान तेवी चे ए मुद्दाऊं बे रोजगारी अने कित्रा वदा औधो व्किक भन्तावानी त्यारी सिपारी मां अनी कोई यह करी प्रभाव गणो दिमेदे में ओचो था ही रहो चे ए भारतिये जंता पार्टिये पोते मनोमंतन करीने अवे समझवानी जरूर चे गुजरात मा होई मध्य प्रदेश मा होई कि महराष्य मा होई हवे आ समझवानी जरूर अभी न उभी रही छे राम मंदीनो मुद्दो हवे के लाम्भो चालवानो नथी एंना उपर वोट लेवाना अते लेवाई ग्या तरस्य सित्तेरव वोट लेवाना लेवे ग्या प concise प पर सरकार रजु अच्काई छी ए रिते भारतिया जनता पार्टिया मनों मंधन करवानी जरूर छे एउ मने लागे एक और चीज सुभाज जी मैं गुजराद बाइपोल में भी 3-3 आया है जी कॉंग्रेस का कम बैक है आप देखिए जिस तरीके से भी कॉंग्रेस अगर मेहनत करना शुरू कर दे फॉर अब बार फिक्स वोर्टर चांवर्त बेजर की वेखिए वोच्ट नहीं गर अगर कॉंग्रेस कहीं महनत कर रहे तो kahukा कॉंग्वर्स का फिक्स वॉर्टर बेंग तो है से महनत की बारिये ऑक बार कॉंगर्स मेहनत करें तो लोग उनको वोट भी करें और हुआ है जारा जिए जरूर छे के अमारा माटे सारा जीवस वही रहा चे जाया राष्ट्रिय प्रमुक ना शोदी शकता हुए गुजराद जेवा माल्खु ठीक ना गोठ वातु हुए महाराष्ट्रमा तो बरोबच् एक मजबूत विरोत पक्स्तों मड़ी रहे शे देशने जी हरी वे आमा एऊ चेक कॉंग्रेस चेने पतासू पड़े ने मोड़ामा एनी राज जुए चे कॉंग्रेस पोते चेने पोतानू मालखु रस्ती नती पोते चेने प्रजानी वच्चे जती नती जो भारतिये जंत जंता पार्टी ना शाषन एटर ना राज्यों नी अंदर तमें आम प्रजानी वात करो तो एच ने गणा बदा प्रश्टनों चे पन छता भारतिये जंता पार्टी नो नेटवर्क के हूँ चे के लोको नी साथे संपर्क राखे चे को भीजू के यह जा जा विरोत पक्ष माच चे त्या त्या एक खुब एक्टिव चे अब वेस्पेंगोल जो कितलो एक्टिव से भीजिए जी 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 और दूसरा एक एक चीज मैं जो बताना चाता हूं कॉंग्रेस के लिए खुशी की बात यह हो सकती है कि देखी आपके पैसा नहीं है आपके पास है आप अपने आप सरकार बनाईए जी एक बहुत महत्वनी बाबती एच्छे के आवती काल सुधी मां महराष्टे नो कोई केक लेना याउशे एंसी पी अने शिव सेनानू जो गटबंदन सक्सेस गयू तो चोकस पड़े एक नवी सरकार महराष्ट मां होतानू स्थान जम है देशाई आप सव मित्रों नो खुब-खुब आभार जी एस टीवी मां आवा अनेक मुद्दाओनी चर्चा लेए ने हमें अवार नवारत अमारी समक्ष सतत उपसित्थता रेशू कारण के अमें छिए सरकार नी सामें बैठे ली एक एवी चैनल के जे कोईपन सरकार आ थी रहे तू अने माटेज जी एस टीवी एना दर्शकों प्रत्य हमेशाँ वफादार रहे हुचे अने अमें प्रकर्चिये आप सव ने जी एस टीवी जोता रहे वा माटे विलन दी एक जो माच अमु लोगी दिमाग